बागेश्वर धाम के मुखिया संत धीरेन्द्र शास्त्री के खिलाफ वक़ार भट्टी ने आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया था। वक़ार भट्टी खुद को सोशल एक्टिविस्ट बताता है और जम्मू के पुंछ इलाके का रहने वाला है, लेकिन सनातन धर्म के खिलाफ उसने आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया और धीरेन्द्र शास्त्री के खिलाफ भी बहुत सी आपत्तिजनक बातें लिखी जिन्हें शायद यहाँ पर बोल पाना भी संभव नहीं है। लेकिन इस सब पर राष्ट्रीय बजरंग दल ने कड़ा संज्ञान लिया और वक़ार भट्टी के खिलाफ FIR दर्ज करवाई है। मेरे साथ राकेश बजरंगी हैं जो कि राष्ट्रीय बजरंग दल के प्रेसिडेंट हैं। आइए इनसे बातचीत करते हैं। राकेश जी, अंततः वक़ार भट्टी के खिलाफ आपने FIR दर्ज करवाई है।
देखिए, जिस प्रकार से एक वीडियो वायरल हो रही थी जिसमें वक़ार एच भट्टी जो है बागेश्वर धाम जो सरकार है, उन वहाँ के जो संत हैं धीरेन्द्र शास्त्री जी, जो जिनके पास वहाँ की गद्दी है। सबसे पहले मैं बता दूं कि जो बागेश्वर धाम जो सरकार है वो भगवान हनुमान जी की का स्थान है और हमारे लिए बड़ा पूजनीय है, हिंदू समाज के लिए पूजनीय है। और धीरेन्द्र शास्त्री जी वो संत हैं जिनको देखने के लिए करोड़ों लोग जो हैं वो सड़कों के ऊपर आ जाते हैं। अभी पिछले दिनों बिहार के अंदर कथा कर रहे थे तो 10 लाख से ज़्यादा लोग जो हैं वो वहाँ पर इकट्ठे हुए और उनको बाकायदा मीडिया के माध्यम से अपील करनी पड़ी, लोग घरों के अंदर बैठकर जो है उनकी कथा को सुने और वहाँ पर ना आए क्योंकि वहाँ पर स्थान नहीं है। तो देखिए कि हिंदू समाज के अंदर उनका क्या स्थान है, जबकि जहाँ पर वो जाते हैं लाखों की तादाद में लोग, तो हमारी आस्था का विषय है। तो इसके ऊपर जो अपने धीरेन्द्र शास्त्री जी हैं वो उनके ऊपर ये वक़ार एच भट्टी है जो इसने ऐसे अभद्र टिप्पणियां की जिनको शायद मैं आपके चैनल के माध्यम से नहीं बोल पाऊंगा, लेकिन कहीं ना कहीं हमारी आस्था को ठेस पहुंची, क्योंकि भगवान हनुमान जी की गद्दी के वो संत हैं और कहीं ना कहीं हम हनुमान जी का वास उनके अंदर मानते हैं, क्योंकि जिस प्रकार से वो लोगों का कष्टों का निवारण करते हैं तो उस हिसाब से कि लोग केवल हिंदुस्तान में नहीं अपितु विदेशों से भी लोग उनको मिलने आते हैं और केवल हिंदू धर्म के नहीं और भी धर्मों के लोग जो हैं वो उनको मानना शुरू हो गए हैं। तो कहीं ना कहीं इसको पीड़ा हुई और इसने पीड़ा, इस, इस पीड़ा में इसने जो है अभद्र टिप्पणियों का इस्तेमाल जो है वो धीरेन्द्र शास्त्री जी के लिए किया है। इसी के ऊपर हमने संज्ञान लेते हुए जम्मू के छन्नी थाने के अंदर जाकर हमने एक रिटन कंप्लेंट दी, जिसके ऊपर इसके 295 ए का जो है वो पर्चा दर्ज हुआ है, FIR लगी है और जल्द ही इसको जो है वो जेल के सलाखों के पीछे जो है वो पुलिस पहुंचाएगी। तो हम सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि ये जिस प्रकार से लगातार, ये आज का नहीं, इससे पहले बुरहान वानी हो जाए, जितने मिलिटेंट रहे उनके सपोर्ट में ये वीडियो डालता रहा है। उसके बाद ये इसने पिछले साल जो है भगवान शिव के ऊपर भी जो है अब टिप्पणी की थी, तब भी इसके ऊपर FIR लगी। तो इसके ऊपर पहले भी कई प्रकार की जो है FIR लग चुकी हैं। पिछले साल भी जो है वो 295 ए के तहत FIR लगी थी। तो हमने सरकार से ये मांग की है कि सरकार जो इसके सोशल मीडिया अकाउंट है इसका जो, जिसके माध्यम से ये इस प्रकार की टिप्पणियां करता है जिससे कि फसाद हो सकता है, झगड़ा हो सकता है दो कम्युनिटियों के बीच में, इसकी अकाउंट को जो है तुरंत बंद करने का काम करे। और दूसरा नंबर, इसको पीएसए के तहत बुक करके जेल की सलाखों के पीछे पहुंचाए, क्योंकि यह बेहद जरूरी है। क्योंकि ऐसे व्यक्ति अगर खुलेआम इस प्रकार की अभद्र टिप्पणियां करते रहेंगे और किसी समाज के ऊपर जो है इस प्रकार के हमारे संतों के ऊपर, इसने केवल धीरेंद्र शास्त्री जी नहीं, इसने आशाराम बापू के लिए ही बोला, उसके अलावा और भी कुछ संतों के लिए बोला। और इसी वीडियो के अंदर ये जो जाकिर नाइक जो यहाँ से भगोड़ा है, मलेशिया के अंदर जो शरण लिए हुए है, और वो देश के अंदर उसके ऊपर विभिन्न धाराओं के तहत मुकदमे दर्ज हैं, क्योंकि वो उसके कहीं ना कहीं लिंक जो है आतंकवादियों के साथ मिले और हवाला फंडिंग में उसका जो नाम आया तो उसके तहत वो भाग गया था, तो उसका भी फेवर करते हैं। इसने उसके अंदर कहा है कि गोदी मीडिया ने देखिए जी जाकिर नाइक का क्या कर दिया।
मतलब जाकिर नाइक का भी सपोर्ट किया
बिल्कुल उस वीडियो के अंदर किया है कि जाकिर नाइक का भी सपोर्ट कर रहा है, वो तो देशद्रोही है। अगर वो देशद्रोही नहीं तो क्यों भागा वो हिंदुस्तान से? तो इसलिए उसने ये कहा कि गोदी मीडिया ने उसका जाकिर नाइक का क्या कर दिया, तो कहीं ना कहीं उसका भी सपोर्ट करता नजर आ रहा है।
मतलब ऐसा नहीं लगता कि कहीं ना कहीं जानबूझकर भड़काने की कोशिश इसने की है?
देखिए, हमारे परिवार में क्या कमियां हैं क्या नहीं, हमारे धर्म के अंदर क्या है क्या नहीं है, हमारे धर्म के अंदर कमी कोई नहीं है, लेकिन फिर भी अगर हमारे परिवारों में कोई कमी है, अगर हमारे अंदर कोई मतभेद है, तो ये कौन होता है बोलने वाला? इसको किसने अथॉरिटी दी? हमारा कानून जब हमें कहता है कि हम किसी के ऊपर जो है किसी की टिप्पणी नहीं कर सकते, हमें संविधान आज्ञा नहीं देता, हमारा कानून आज्ञा नहीं देता कि हम किसी के धर्म के ऊपर बोले, तो हमारे धर्म के ऊपर कोई क्यों बोले? तो इसीलिए हमने इसके ऊपर सख्त संज्ञान लेते हुए ये FIR दर्ज कराई है और सरकार से अपील की है कि इसकी मुंह जो है टेप लगाकर बंद करने का काम करे, इसका परमानेंट सोल्यूशन जो है वो निकाला जाए। क्योंकि जब ये जेल के सलाखों के पीछे जाता है, दो चार महीने चुप रहता है, उसके बाद फिर दोबारा से अपने सोशल मीडिया अकाउंट के माध्यम से कुछ ना कुछ ऐसी बकवास करना शुरू करता है जिससे हमारी आस्था के ऊपर प्रहार
मैं कहने वाला था कि ये बहुत बार इस प्रकार हुआ कि ये गिरफ्तार हुआ, अंदर भी इसे रखा गया, लेकिन दोबारा से ये जब बाहर आता है तो अपने उसी अंदाज में दोबारा से, विशेषकर मैं ये कहूँगा कि हिंदुओं को बड़े आसानी के साथ जो है उन पर अभद्र जो है टिप्पणियाँ वो करना शुरू कर देता है। तो आपको भी लगता है कि वन टाइम कुछ ना कुछ ज़रूरी है?
बिल्कुल, देखिए मेरे को लगता है कि जैसे कि इसका सोशल मीडिया अकाउंट कोई पेज है जो काफ़ी फॉलोवर हैं, उन फॉलोवर को बढ़ाने के लिए, अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए शायद उससे कुछ फंडिंग भी आती है, तो उसको पाने के लिए ये इस प्रकार की जो है वो चीज़ें करता है। लेकिन सरकार को परमानेंट सोल्यूशन निकालना चाहिए और इसके पेज अकाउंट जितने भी हैं, चाहे वो फेसबुक अकाउंट है, चाहे वो इंस्टा है, कुछ भी है जो इसके पास माध्यम है, उसको तुरंत बंद कर देना चाहिए, क्योंकि इसके अकाउंट के माध्यम से कुछ ना कुछ ऐसी कोई सिचुएशन बन सकती है जम्मू कश्मीर के अंदर कि जिससे कि सरकार को फिर बाद में पछतावा हो कि हम उसके बाद दोनों कम्युनिटियाँ आमने सामने आ सकती हैं। इसलिए सरकार को इसके ऊपर जो कुछ सोचना पड़ेगा। देखिए, हम संविधान के दायरे में काम करने वाले हैं, हम संविधान के दायरे में ही रह कर जो है वो हमने FIR दर्ज करवाई है। अभद्र टिप्पणियाँ हम भी कर सकते हैं, हम भी, लेकिन हमें अधिकार नहीं है किसी के मजहब के ऊपर, किसी के धर्म के ऊपर कोई टिप्पणी करना या किसी के धर्म गुरु के ऊपर कुछ बोलना। तो कोई हमारे धर्म गुरुओं के ऊपर क्यों बोले? मुझे लगता है कहीं ना कहीं पीड़ा इनको ये है कि वो सीधे आजकल धीरेन्द्र शास्त्री जी है वो हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं। भाई अधिकार है हमें, मैं भी करता हूँ, हमारे सारे संत करते हैं, तो हम सभी बोलते हैं कि हिंदू राष्ट्र होना चाहिए, हम मांग कर रहे हैं ना। तो भाई इनको क्या पेट में पीड़ा हो रही है, इनके पेट में क्यों दर्द है?
मतलब पीड़ा जो है वो हिंदू राष्ट्र से है।
बिल्कुल पीड़ा इनको हिंदू राष्ट्र से है और किसी से पीड़ा नहीं है। और बाकी देखिए, अपने आप को सामाजिक कार्यकर्ता बताने वाला, मुझे बताइए सामाजिक कार्यकर्ता वो होता है जो समाज के काम आता है, जो समाज के अंदर कुछ ना कुछ दान कर रहा है या ब्लड डोनेशन कैंप लगा रहा है या सिलाई सेंटर चला रहा है, समाज के लिए, गरीब तबके लिए कुछ ना कुछ कर रहा है। मैंने तो आज तक देखा ही नहीं इसको कहीं। ये केवल नेशनल मीडिया के कुछ चैनलों में बैठकर डिबेट करता है, कश्मीर का फेवर करता है, और कश्मीर के अंदर फेवर वो करता है कि जो बिल्कुल देश के हित में नहीं होता, तो इस प्रकार का फेवर करता है। और मुझे कहें, बोले ना भारत माता की जय, नेशनल चैनल में जाके भारत माता की जय बोले, वंदे मातरम बोले, हम मानेंगे। वो कभी नहीं बोलता, कोई लोग बोलने के लिए बोलते नहीं बोलता। तो इस चीज की चीजें जो हैं ये सरकार को संज्ञान लेना पड़ेगा इसके ऊपर, ऐसे लोगों को। और मैं नेशनल मीडिया से भी निवेदन करूंगा कि ऐसे लोगों को डिबेट में बैठाने से पहले 100 बार सोचे, जो देश के हित में जय भारत माता की जय नहीं बोल सकता, जो वंदे मातरम नहीं बोल सकता, इस प्रकार की चीजें नहीं कर सकता, जो देश के फेवर में नहीं बोल सकता, तो क्या फायदा उसको डिबेट में बैठाने का।
आपने FIR तो लॉन्च कर दी है, आपको लगता है कि इस FIR पर आगे एक्शन भी होगा, जो एक्शन आप चाहते हैं पीएसए तक?
देखिए, 100% कार्रवाई होगी, मैं आश्वासन दे रहा हूँ, 100% कार्रवाई होगी, क्योंकि धीरेन्द्र शास्त्री जो हैं वो छोटे मोटे संत नहीं, मैंने कहा करोड़ों अनुयायी उनके, आज विदेशों से भी लोग उनको मानते हैं, और FIR लगेगी। और हमने इसका एक कॉपी जो है अपने कार्यकर्ता के माध्यम से पीएमओ में भी भेजी है कि इसके ऊपर तुरंत कार्रवाई हो, और पीएसए के तहत इसको बुक किया जाए।
अच्छा।
ये ऐसी हमने पूरी वो जो है वो आज पूरी वो कर रहे हैं। देखिए, पुलिस का काम है अपना लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना और जो कानून के दायरे में वो काम करना। पुलिस अपना काम कर रही है तो पुलिस से हमें कोई शिकायत नहीं है।
सस्ते टीआरपी लेने का भी एक ट्रिक हो सकता है कि ये जो शख्सियत बड़ी फेमस है उसके बारे में आप अगर कुछ बोलते हैं तो आपको टीआरपी मिलेगी, तो ये भी एक इसका पैंतरा हो सकता है ना।
देखिए, टीआरपी पाने के लिए हम भी किसी के धर्म के बारे में बोलते हैं, कुछ बोलते हैं, लेकिन हमें कानून इजाजत नहीं देता ना। तो मेरे को टीआरपी पे क्या करना है, मेरे को तो अपने धर्म का काम करना है, मेरे को अपने हिंदू समाज का काम करना है, लेकिन मैं कानून के दायरे में बैठ के काम करता हूँ। तो ये भी करे ना अपने धर्म का काम, अगर इसको कुछ काम करना है अपने धर्म का तो अपने कानूनी दायरे में करे। क्यों किसी के ऊपर अभद्र टिप्पणियां करनी है, क्यों इस प्रकार की चीज बोलनी है कि जिसके बाद बाद में जो है वो कानून का हमारे पे कार्रवाई करे।
राकेश जी, जब हम हिंदू राष्ट्र की बात अगर कर रहे हैं तो आपको क्या लगता है कि अब जो परेशानी और जो बौखलाहट दिख रही है ये वाकई में केवल हिंदू राष्ट्र का मसला है, और क्या वाकई में हिंदू राष्ट्र संभव हो पाएगा?
देखिए, हिंदू राष्ट्र की हम मांग कर रहे हैं, हम पहले से ही कर रहे हैं, आज की नहीं कर रहे हैं। जब से हम इस संगठन में काम कर रहे हैं, हिंदू समाज का काम कर रहे हैं, हम हिंदू हमें हिंदू राष्ट्र की मांग करते आए हैं। तो आप थोड़ा जोर पकड़ा है, क्योंकि जगह जगह जो है जिस प्रकार से लव जिहाद की घटनाएं आपने देखा कि जो चल रही हैं, टारगेट किलिंग कश्मीर के अंदर चल रही है, जिस प्रकार से कन्हैया का की हत्या जो है यहाँ पर राजस्थान के अंदर हुई, जिस प्रकार से रिंकू की हत्या जो है वहाँ पर हुई, कर्नाटका में हुई, जिस प्रकार से हमारी बेटियों के साथ लव जिहाद के तहत फंसाया गया, केरल द केरल स्टोरी में बताया गया सब कुछ, कश्मीर फाइल्स में जो सामने आया, तो कहीं ना कहीं हमें हिंदू राष्ट्र की मांग जो है करना जो है अनिवार्य हो गया, क्योंकि हमें अपनी सुरक्षा चाहिए। तो हम अपनी सुरक्षा के लिए हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे हैं, क्योंकि हिंदू जो है ये देश जो है यहाँ पर सबसे ज़्यादा संख्या में हिंदू है, तो इसलिए हम हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे हैं, हमारी अधिकार है।
हिंदू अगर अगर मैं हिंदू राष्ट्र की बात करूं तो हिंदू राष्ट्र को आप क्या मतलब किस प्रकार से डिफाइन करेंगे, उसमें क्या होगा, क्या चीजें होंगी?
देखिए, हिंदू राष्ट्र की मांग हम इसलिए कर, ऐसे कर रहे हैं कि उसके अंदर कुछ ऐसे कानून बनेंगे, कानून बनेंगे, किसी को इजाजत नहीं होगी कि किसी के धर्म के ऊपर बोलने की, कोई इस प्रकार से कि जिस प्रकार से अभी जो आप देख रहे हैं कि देश के अंदर माहौल बना है, इस प्रकार का माहौल नहीं होगा। एक एक संविधान होगा, एक कानून होगा सभी के लिए, किसी के लिए अलग अलग कानून नहीं होंगे। और जिस प्रकार से यहाँ अलग अलग, हम तो कह रहे हैं कि लव जिहाद के ऊपर कानून हो, एक समान अधिकार कानून हो जब मतलब, और उसके साथ ही ये जो अपना जनसंख्या नियंत्रण कानून, इस प्रकार के कानून जो है वो लागू। यहाँ क्या है कि हमारे लिए कानून कुछ, दूसरों के लिए कानून कुछ कुछ है, इसलिए हम चाहते हैं कि हिंदू राष्ट्र हो, उसके अंदर कानून जो है सभी के लिए बराबर हो।
बहुत से लोगों को ऐसा लगता है जब आप हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं कि हिंदुस्तान में केवल हिंदू ही रहेंगे, बाकी नहीं रहेंगे। इसीलिए मैंने आपसे पूछा कि आप हिंदू राष्ट्र को डिफाइन कैसे करते हैं, वो आपको क्या मतलब किस प्रकार से आप हिंदू राष्ट्र जानते
देखिए, पाकिस्तान इस्लामिक कंट्री है, हिंदू रह रहा है वहाँ पे, जिस प्रकार से हिंदू वहाँ रह रहा है इस प्रकार से ये भी यहाँ रहेंगे, तो हमें कोई वो नहीं है। तो हम तो कह रहे हैं जब इस्लामिक कंट्रियों के अंदर हिंदू रह रहा है तो हिंदू राष्ट्र में बाकी क्यों नहीं रहेंगे? तो इसलिए हमारा ये मानना है कि हम हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे हैं और करते रहेंगे, जब तक हिंदू राष्ट्र नहीं बनेगा तब तक हम लड़ाई जारी रखेंगे।
हैं? जी शुक्रिया। तो देखिए, वक़ार भट्टी पर अभी इनकी मांग ये है कि पीएसए जो है वो उस पर लगना चाहिए, क्योंकि बहुत बार उसने इस प्रकार की बयानबाजी की है जो कि हिंदुओं की भावनाओं को आहत करती है। और उसके साथ साथ राकेश बजरंगी ने यह साफ कहा कि हिंदू राष्ट्र की मांग जो है ये बौखलाहट उसकी है और इसी बौखलाहट में इस प्रकार की बयानबाजी जो है वो वक़ार भट्टी ने की है। बहरहाल देखना ये होगा कि अब उस पर क्या कार्रवाई होती है। नमस्कार।